Ask target electrician के बारहवें एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, पिछले हफ्ते के जो अच्छे अच्छे कमेंट हैं उन कमेंट्सों का मैं जवाब लेकर के इस वीडियो में हाजिर हुआ हूं। तो आइए देखते हैं जो जो कमेंट्स किए गए हैं उनके जवाब। पहला कमेंट है कि परवेज जी कहते हैं कि फेस neutral उल्टा है, मतलब जो हमारा सॉकेट है उसमें फेस की जगह पे neutral दिया गया है, neutral की जगह पे फेस दिया गया है, कोई एक पॉइंट नहीं चल रहा है, एक कोई सॉकेट उनका नहीं चल रहा है, तो टेस्टर से हम कैसे चेक करें। देखिए, जो फेस neutral उल्टा होने से कोई भी दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि ये एसी सप्लाई है। अगर डीसी होती तो प्रॉब्लम होता, एसी सप्लाई है इसलिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। आप उसका पीछे से आप अपना जो सॉकेट है उसको खोल करके आप चेक कर लें, कहीं ऐसा तो नहीं कहीं स्पार्क होकर के कार्बन आ गया या तार कोई टूट गया है। आप उसको चेक करने के लिए सिंपल आप टेस्टर को आप जिस साइड लगाएंगे, अगर आपको उल्टा साइड आ रहा है तो आप लगाएंगे जिस साइड जिस साइड आपका टेस्टर ग्लो करे उसी साइड आपका फेस आ रहा है, तो आप सॉकेट को चेक कर लें। अगला कमेंट है D A S mix video, refrigerator को earthing से चला सकते हैं? तो बिल्कुल आप चला सकते हैं, बस एक सावधानी आप बरतिएगा, जो earthing है वो काफ़ी मजबूत होनी चाहिए और काफ़ी अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए, आपकी कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन आप प्रयास करें कि neutral से ही चलाएं तो ज़्यादा अच्छा है। अगला कमेंट है शक्ति कुशवाहा जी का है कि स्टे तार का प्रयोग कहाँ पर करते हैं, इसका क्या काम है। देखिए, स्टे तार जो होता है, कोई भी तार, मतलब समझ लीजिए आप कि जिससे दो पोल हैं, एक पोल इधर खड़ा है, एक पोल इधर खड़ा है, इन दोनों पोलों के बीच में यदि हमको तार डालना है तो उस तार को, जैसे वो तार हम जो नॉर्मली यूज होता है, चाहे हमारा डिस्ट्रीब्यूशन लाइन हो, चाहे हमारा ट्रांसमिशन लाइन हो, कोई भी लाइन हो, उसमें जो तार यूज होता है वो एल्युमिनियम का तार होता है। तो वो एल्युमिनियम का तार काफ़ी कमज़ोर होता है, इसीलिए बीच में एक जीआई का तार हम उस तार के बीच में हम एक जीआई का तार डाल देते हैं। उससे क्या होता है कि जो सपोर्टिंग है वो जीआई का तार लेता है और इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो होने के लिए हम एल्युमिनियम के तार का उपयोग कर लेते हैं। तो इसका कार्य यही है, जो हमारा स्टे तार होता है उसका कार्य यही होता है कि जो मेन conductor होता है उसको सपोर्ट देना। अगला कमेंट है राजू कुमार जी कहते हैं बुशिंग पर स्पार्क करें कि conductor पर स्पार्क करें। मैंने ट्रांसफार्मर पर एक वीडियो बनाई थी, उसका ये कमेंट था। ट्रांसफार्मर को आपको डिस्चार्ज करना है तो आप बुशिंग जो है आप उस बुशिंग पर ले जा करके अर्थ टू फेस आप बुशिंग पर ले जा करके आप शॉर्ट कराएं, थोड़ा दूर से कराइएगा, मतलब जब लाइन ऑफ हो जाए उसके बाद ही आप शॉर्ट कराइएगा, नहीं तो ब्लास्ट हो जाएगा। तो अर्थ टू फेस आप बुशिंग पर टच करा दें तीनों फेसों पे। और जो आपका conductor होता है उसका लग जो होता है वो बुशिंग पर ही कनेक्टेड होता है, तो आप वहाँ पर लग पर भी वो बात एक ही है। अगला कमेंट है अर्नाब हल्देर जी का है कि distribution transfarmer में डेल्टा साइड एक वायर कट जाए, केबल कट जाए तो क्या होगा। अगर एक वायर आपका कट जाता है, एक केबल कट जाती है तो सिंपल सी बात है, ट्रांसफार्मर आपका सिंगल फेसिंग में आ जाएगा, ठीक है, उससे आपके जो उपकरण है वो जल सकते हैं।
अगला कमेंट है हाउस inverter जी का है कि Rccb का कंट्रोल और inverter का phase क्या दोनों से घर का उपकरण चला सकते हैं? तो देखिए आरसीसी जो inverter का आउटपुट है वो आप Rccb में phase और neutral दोनों दे दें, उसके बाद उसका आउटपुट निकाल करके आप कोई भी उपकरण चला सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि Rccb में phase और neutral दोनों आना चाहिए और एक ही इक्विपमेंट से आना चाहिए, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। अगला कमेंट है विवेक यदुवंशी ठाकुर जी का है कि क्या inverter से छत का पंखा फूक सकता है? तो नॉर्मली ऐसा है नहीं, लेकिन ध्यान रखिए आप कि जो आपका inverter है वह साइन वेव का होना चाहिए या प्योर साइन वेव का हो तो अच्छा है। अगर आपका स्क्वायर वेव का inverter है तो उसमें प्रॉब्लम होती है, उसमें क्या होता है पंखे की जो फ्रिक्वेंसी है वो वेरी हो जाती है, इसलिए उसमें थोड़ी थोड़ी आवाज़ होती है। जब भी आपके पंखे या किसी ट्यूबलाइट में आपकी आवाज़ हो inverter लाइन में, तो आप समझ जाइए कि आपका जो inverter है वो स्क्वायर वेव का है। तो ज़्यादा समय तक अगर आप चलाते रहते हैं और लगातार चलाते रहते हैं inverter से, आप स्क्वायर वेव के inverter से आप पंखे को, तो पंखा उम्मीद है कि शायद फूक जाए, वैसे नॉर्मली ऐसा होता नहीं है। अगला है शिव प्रसाद जी का है कि टेस्टर से कितने voltage तक चेक कर सकते हैं। तो, तो देखिए टेस्टर जो होता है, ये टेस्टर है हमारा, इस टेस्टर पे आप देखेंगे, ये अगर आप देख पा रहे हो, ये देखिए यहाँ पर देखिए 500 वोल्ट लिखा हुआ है, ठीक है। तो यह जो टेस्टर है हमारा वह 500 वोल्ट पर काम कर सकता है अच्छे से। अगला कमेंट है वीजी प्लस जी का है कि 12 वोल्ट की कई बैटरियों को जोड़ने पर शॉक लगेगा? तो बिल्कुल लगेगा। अगर आप 12 वोल्ट की कई बैटरियां यदि आप जोड़ देते हैं, मान लीजिए आपने 100 वोल्ट, 150 वोल्ट, 200 वोल्ट तक आपने डीसी जोड़ करके आपने बना लिया, तो बिल्कुल शॉक लगेगा, ठीक है। तो जो एक 90 वोल्ट से नीचे का है, कि 90 वोल्ट से नीचे आपका voltage रहता है तो आपको शॉक लगने की संभावना कम रहती है, लेकिन आप जब 100 वोल्ट या उससे ऊपर आप जाएंगे जोड़ करके voltage बना देंगे आप डीसी का, तो निश्चित बात है शॉक लग जाएगा। अगला कमेंट है मूवी बॉक्स जी का है कि बल्ब ऑन करने पर इंडिकेटर ऑफ हो जाता है तो क्या प्रॉब्लम है? देखिए हो सकता है आपका बल्ब का और इंडिकेटर का जो सप्लाई गई है वह सीरीज में होगी, इसी वजह से voltage ड्रॉप हो जा रहा होगा, तो इंडिकेटर आपका लग नहीं रहा होगा कि जल रहा है। तो आप देख लीजिए कहीं ऐसा तो नहीं कि दोनों लाइनें जो है आपकी सीरीज में है। अगला कमेंट है हरमिंदर सिंह जी का है कि कॉपर वाइंडिंग वायर की क्वालिटी कैसे चेक करें। जो वाइंडिंग में जो कॉपर wire use होता है उसकी क्वालिटी कैसे चेक करें? तो सिंपल आप क्या करें कि जो आपका कॉपर का तार है उसके एक साइड में आप, जिस साइड में आप देखें जो लास्ट साइड हिस्सा हो वहाँ को आप जला दें। आप एक माचिस की तीली लें, उससे आप जलाएं तो अंदर कॉपर अगर आपको दिखता है अच्छी तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्वालिटी इसकी अच्छी है। मतलब मिला करके उसको जला करके, खुरच के नहीं, जला करके देखिए, जला करके फिर हल्का सा खुरच दीजिएगा आप तो आप सही हो जाएगा, चेक हो जाएगा आपका।
अगला कमेंट है आलोक कुमार ए के जी का है कि तड़ित चालक क्या घर पर बना सकते हैं? तो बिल्कुल आप तड़ित चालक को घर पे बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो आपका त्रिशूल होता है ना, वो घर पर ही सिंपल लोहार बनाते हैं, तो आप बिल्कुल बना सकते हो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लोहे की एक रॉड ले लें आप, उसमें आप बना लें, त्रिशूल टाइप का बना लें, तो वो तड़ित चालक के ही तरह काम करेगा। मतलब मिलाकर के वो एरियल की तरह काम करेगा। तड़ित चालक तो थोड़ा महंगा आता है, एरियल भी हमारे घर के लिए सफिशियंट है, पर्याप्त है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, तो आप एरियल भी लगा सकते हैं। तो ये कुछ दोस्तों मैंने 12 कमेंट इस वीडियो में शामिल किया है जो कि अच्छे कमेंट्स थे। तो जिन साथियों के कमेंट्स छूट गए हैं, जिन कमेंट्स को मैंने शामिल नहीं किया है, तो वो साथी धैर्य रखें। तो अगले कमेंट्स बॉक्स में मैं पूरी कोशिश करूंगा कि उनके कमेंट्स को शामिल कर पाऊँ। तो अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों।